हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारे YouTube channel medical Gyan में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे anatomy of MRI brain. जो जो ह्यूमन का जो ब्रेन होता है वो रियल में दिखता कैसा है और उसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं वो आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आप जैसे कि इमेज देख रहे हो, इस पर एक नॉर्मल ब्रेन जो थ्री डी में दिखाया गया है, ठीक, कुछ इस प्रकार का दिखाया गया है, लेकिन रियल में यहाँ पे कौन-कौन से पार्ट हमें विजिबल होते हैं हमारा ये ctscan में, वो आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, ये एक mri का सैजिटल सीक्वेंस है। ये mri ब्रेन करते समय एक सैजिटल सीक्वेंस लिया गया है जिसमें हमें बहुत सारे मैक्सिमम पार्ट हमें दिख जाएंगे, ठीक है। तो पहले हम देख लेते हैं कि इसमें हमें कौन-कौन से पार्ट विजिबल हो रहे हैं, ठीक है। कुछ पार्ट तो देखने से भी पता चल जाएगा, लेकिन कुछ पार्ट क्योंकि थ्री डी में और इसमें बहुत डिफरेंस है, रियल इमेज में और थ्री डी में बहुत डिफरेंस है। तो हम इसमें देख लेते हैं कि हमें कौन-कौन सा पार्ट ब्रेन का दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले देखते हैं हम, आप सबसे पहले अगर गौर करेंगे तो सबसे पहले ये अगर आप देखेंगे तो ये हमारा है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। उसके बाद अगर ये वाला पार्ट देखेंगे आप, ये वाला, अगर ये, अगर ये वाला पार्ट देखेंगे आप, ये खाली इतना पार्ट, ये वाला पार्ट, तो ये वाला पार्ट है हमारा सेरेब्लम का पार्ट है, सेरेब्लम का पार्ट, ये वाला पार्ट जो हमारा सेरेब्लम का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद अगर आप ये देखेंगे, ये वाला जो देखेंगे आप, ये जो, ये जो ऐसे आपको सी शेप में ये जो कर्व दिखाई दे रही है, इसको हम कहते हैं corpus callosum, corpus callosum, corpus callosum, ठीक है। मैं इंक चेंज कर लेते हैं, शायद यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है येलो कलर में, ठीक है। तो ये हमारा कॉर्पस कॉलोजम, ठीक है। उसके बाद में अगर हम देखें तो बिल्कुल इसके, इसमें ये वाला जो गोला है आपका, ये वाला, ये है, इसको बोलते हैं हम थैलेमस, थैलेमस, ठीक है। उसके बाद में अगर ये आप देखें, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट अगर देखें हम तो इसको बोलते हैं हम पॉन्स, ठीक है, इसको बोलते हैं हम पॉन्स, ठीक है, पॉन्स, ठीक है। ये आप एक बार देख लीजिए अगर आपको एक बार दोबारा देखना है तो। सबसे पहले हमने देखा कि ये वाला जो हमारा जो ये है, ये वाला जो कर्वेचर है, ये हमने देखा कि ये स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, जो यहाँ से जा रही है, हमारे ब्रेन से आ रही है। तो ये वाला जो हमने बनाया है, ये एक अलग से छोटा सा जो आपको लीफ की तरह, पत्ती की तरह जो दिखाई दे रहा है, ये है सेरेब्रम का पार्ट, ठीक है। उसके बाद ये हमने देखा कि ये जो ऊपर वाला जो सी शेप का है, ये हमारा है कॉर्पस कॉलोजम। उसके बाद में ये जो हमारा बीच का पार्ट है कॉर्पस कॉलोजम के, इसको कहते हैं थैलेमस। और इसके बाद में ये जो नीचे आते हैं थैलेमस के नीचे आने के बाद ये हमारा पॉन्स, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं हम, इसको मैं रब कर देता हूँ ताकि हम और अच्छे से लिख सकेंगे बाकी चीज़ें। तो ये चीज़ें हमें पता चल गई हैं। अब हम देख लेते हैं ये जो हमें दिख रहा है, ये फोर नंबर पे ये जो हमें दिख रहा है, ये जो हमें दिख रहा है फोर नंबर पे, ये है हमारा स्फेनॉइड साइनस, स्फेनॉइड साइनस। दोस्तों अगर आपने इस ब्रेन को, ये जो इमेज है वो बीच की जो बिल्कुल जो जिसमें सबसे ज़्यादा एनाटॉमी पता चलती है वो वाली इमेज है, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा है, स्फेनॉइड साइनस, ठीक है, ये हमारा स्फेनॉइड साइनस है, ठीक है। अगर इसको हम देखें तो एक जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है हमारा सेला जिसको कहते हैं, ये वाला जो पार्ट है वो है हमारा सेला जो पार्ट है वो हमारा ये वाला पार्ट है, ये वाला, ये जो आपको एक छोटा सा दिख रहा है, अगर मैं आपको दूसरे कलर में इसको दिखाऊं, अगर आप ये देखेंगे ये वाला पार्ट, ये छोटा सा ये वाला पार्ट जो अगर आप देखेंगे तो इसको कहते हैं सेला, सेला, ये वाला पार्ट जो हमारा सेला का है, ठीक है। उसके बाद में ये वाला जो एरिया है आपका, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ सेला को, सेला को यहाँ लिख देता हूँ। ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये वाला, ये वाला है हमारा नेजल सेप्टम, नेजल सेप्टम, ये वाला पार्ट है हमारा नेजल सेप्टम का, ठीक है। उसके बाद में ये आपको देख रहे हैं, ये वाले हमारे वर्टिब्रा, ये हमारा वर्टिब्रा है, ठीक है। ये आपको पता ही है स्पाइनल कॉर्ड का एरिया है, ठीक है। ये वाला जो आपको बाहर बोन दिख रहा है, ये वाला जो बाहर आपको दिख रहा है, ये बोन है जिसके अंदर ब्रेन हमारा रखा हुआ है। ये बोन ही है, बोन स्ट्रक्चर है, ये बोन है, ठीक है। और अगर ये वाले लोब की बात करें तो ये हमारा जो पीछे का जो बैक लोब है इसको बोलते हैं ऑसिपिटल रीजन, ऑसिपिटल, ठीक है। ये वाला ऑसिपिटल रीजन है। और ये वाला जो हमारा है, ये वाला रीजन जो हमारा है, इसको बोलते हैं पैरेटियल रीजन, पैरेटियल रीजन बोलते हैं उसको, ठीक है। उसके बाद में ये वाला जो रीजन है हमारा, ये वाला, ये वाला जो रीजन है हमारा, ये है हमारा, इसको रब कर देता हूँ एक बार ताकि आपको आराम से अलग से समझ में आएगा। जो ये वाला रीजन है ना हमारा, ये वाला जो रीजन है, ये वाला, ये हमारा फ्रंटल रीजन है, फ्रंटल, ठीक है। और ये हमारा जो ये वाला जो आप एक ब्लैक कलर की जो लाइन देख रहे हैं ना, ये सेरेब्लम है हमारा, और ये है हमारा सेरेब्रम का पार्ट, ठीक है। अगर हम इनको अगर वो करें तो दो चीज़ में अगर डिफरेंस देखें, ये हमारा पार्ट जो है ये हमारा सेरेब्लम का पार्ट, और ये जो हमारा पार्ट है, ये जो मैं येलो कलर में, ये है हमारा सेरेब्लम का पार्ट, ठीक है। ये सेरेब्लम का पार्ट, ये सेरेब ये सेरेब्लम है और ये सेरेब्रम है, ठीक है। दोनों अलग अलग पार्ट है, ठीक है। उसके बीच में जो आप एक लाइन देख रहे हैं, उसके बीच में अगर आप ये लाइन देखेंगे ना, एक लाइन जो बीच में लाइन है, ये वाली, ये हमारा साइनसिस है, स्ट्रेट साइनस, इसको बोलते हैं स्ट्रेट साइनस, स्ट्रेट साइनस, ठीक है, स्ट्रेट साइनस। ये फिर हमारे पीछे स्किन आ जाती है नीचे, ये नेक का एरिया हमारा स्टार्ट हो गया यहाँ से, ठीक है। अगर ये देखेंगे तो ये हमारी टंग है, ठीक है। ये हमारा नेजल सेप्टम जो हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये हमारा स्पेनोइड साइनस चार नंबर जो हमें पढ़े हैं, ठीक है। ये हार्ड पैलेट होते हैं हमारा जो ऊपर का जो एरिया है, ये जो ब्लैक दिख रहा है, ब्लैक से ऊपर जो है ये हार्ड पैलेट बोलते हैं इसको।
हार्ड पैलेट, ठीक है। उसके बाद में यहाँ कहीं आपका है ना जो साइनस, जो आपने कभी सीटी में देखा होगा, तो यहाँ पे आपका जो फ्रंटल साइनस, ये फ्रंटल साइनस है, फ्रंटल साइनस, ठीक है। तो दोस्तों जो मेजर मेजर जो हमारे ब्रेन के जो सैजिटल इमेज में जो मेजर मेजर Anatomy दिखती है वो हमने यहाँ पे कवर कर ली है, ठीक है। अगर हम एक्सियल सीक्वेंस देखें इसका, अगर हम एक एक्सियल इमेज देखें mri की, तो उसमें देख लेते हैं हम क्या क्या दिखाई देता है। हम मैक्सिमम इसमें हमने कवर कर दिया, लेकिन उसमें देख लेते हैं इमेज में कि सैजिटल में हमें क्या क्या दिखाई देता है, ठीक है। सॉरी, एक्सियल इमेज में हमें क्या क्या दिखाई देता है। तो सबसे पहले जो हमें ये जो ब्लैक कलर दिखाई दे रहा है ये हमारा sphenoid sinus, sphenoid sinus, sphenoid sinus, ठीक है। उसके बाद में ये जो आप बी, बी देख रहे हैं ये हमारा पॉन्स का एरिया है, इसको हम पॉन्स कहते हैं, ठीक है। वो सैज की इमेज थी, ये हमारी एक्सियल की इमेज थी, ठीक है। और ये जो आप एक ब्लैक कलर का जो डी का दे, डी नंबर देख रहे हैं, ये वाला ब्लैक कलर देख रहे हो, इसको कहते हैं हम बेसिलर आर्टरी, बेसिलर आर्टरी, इसको हम नाम देते हैं बेसिलर आर्टरी, बेसिलर आर्टरी, ठीक है। ये वाली बेसिलर आर्टरी है, ठीक है। उसके बाद में ये जो आप दो देख रहे हैं, ये वाली, ये दोनों, ये हमारे internal carotid artery, carotid artery, carotid artery जो ब्रेन में ब्लड को सप्लाई करती हैं, ठीक है, अरोटा से लेके जो ब्रेन में ब्लड को सप्लाई करती हैं, ये कैरोटिड आर्टरी कहलाती है। राइट और लेफ्ट दोनों, दोनों तरफ होती हैं, ठीक है। उसके बाद में ये अगर आप देखें तो ऑर्बिट, ये आपका ऑर्बिट हो गया, ठीक है। ये आपके वेंट्रिकल, ये जो आप शेप देख रहे हैं, ये जो आप शेप देख रहे हैं, ये आपके हो गए वेंट्रिकल, आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा दोनों इमेज का कैसे कैसे दिखते हैं, ठीक है। तो एक्सियल में आपके वेंट्रिकल्स यहाँ दिखते हैं, ये बेसिलर आर्टरी है, ये इंटरनल कैरोटिड आर्टरी है, स्फेनॉइड साइनस आपको ये, ये वाला जो स्फेनॉइड साइनस हो गया, ये आपका नेजल, नोज का जो नेजल का एरिया है वो हो गया, ये आपके दोनों तरफ right orbit and left orbit, ठीक है। ये जो आपकी दिख रही है ये वाली ऑप्टिक नर्व है आपकी, ये वाली कौन सी है, ऑप्टिक नर्व, ये वाली ऑप्टिक नर्व है, ठीक है दोस्तों। जो मैक्सिमम, मैक्सिमम जो था हमारा इसमें, जो हमें एनाटॉमी कवर करनी थी वो हम मैक्सिमम एनाटॉमी कवर कर चुके हैं। यहाँ पे आपका कोकलिया भी प्रेजेंट होता है और ठीक है, यहाँ पे दोनों तरफ आपका कोकलिया जो ईयर वो होता है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमारा आज ये वीडियो यहीं पे एंड होता है। अगर चैनल पे ऐसे वीडियो और देखना तो आपको चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.